दोस्तों, यदि हमारे चेहरे पर काले दाग धब्बे होते हैं, चाहे वो पिंपल्स एक्ने के हों या फिर फोड़े फुंसी के हों, तो हमारी खूबसूरती को कम कर देते हैं। आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर कर रही हूं दोस्तों, जो आपके काले निशानों को भी दूर करेगी, साथ ही साथ आपके रंग को बहुत ही निखारेगी, रंग को गोरा बनाएगी। तो दोस्तों, वैसे तो बाज़ार में तरह तरह की चीज़ें मिलती हैं, परंतु जो होम रेमेडीज़ होती हैं दोस्तों 100% सेफ़ होती हैं, इनका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, किसी तरह का कोई केमिकल, किसी तरह की कोई खुशबू या कलर नहीं होता है। तो इस आसान सी रेमेडी को बनाने के लिए आपको आपके किचन की ही सामग्री को लेना है। और सबसे पहले हम यहाँ पर ले रहे हैं दोस्तों बेसन। बेसन के बारे में आप सबको पता है, बहुत पुराने समय से ही रंग को गोरा करने के लिए, त्वचा को चमकाने के लिए बेसन का इस्तेमाल किया आता जा रहा है। बेसन में कुछ ऐसे ब्लीचिंग गुण होते हैं दोस्तों, जो हमारे स्किन के कॉम्प्लेक्शन को फेयर बनाते हैं, हमारे रंग को साफ करता है बेसन, हमारी स्किन को मुलायम बनाता है और साथ ही साथ हमारे चेहरे से, हमारे स्किन से एक्सेस ऑयल को हटाता है, हमारे स्किन को ऑयली होने से बचाता है। बेसन के छोटे-छोटे से जो कण होते हैं ना दोस्तों, ये हमारे चेहरे से डेड सेल को रिमूव करते हैं और मुहासे को बढ़ने से रोकता है बेसन का फेस पैक। तो यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच बेसन का इस्तेमाल किया है। इस फेस पैक को अपने चेहरे के अलावा अपनी गर्दन पर भी लगाएं। यदि आप थोड़ा ज़्यादा बना रहे हैं तो अपने हाथों पर भी इसे ज़रूर लगाएं दोस्तों। खासकर गर्मी के मौसम में टैनिंग बहुत ज़्यादा हो जाती है। सन की अल्ट्रावायलेट रेज के कारण हमारे चेहरे पर, हमारे हाथ पैरों पर काले निशान से पड़ जाते हैं और जो कि दिखने में बड़े बुरे लगते हैं, तो आपकी टैनिंग हटेगी। दूसरी चीज़ जो कि मैं यहाँ पर ले रही हूँ दोस्तों, एलोवेरा जेल। आपके पास यदि पौधा लगा है तो आप फ्रेश पत्ती में से जेल निकाल कर उसका इस्तेमाल करें, परंतु नहीं है पौधा, नहीं ला पा रहे हैं तो आप किसी भी अच्छी कंपनी का फ्रेश एलोवेरा जेल अगर फ्रेश नहीं ले पा रहे हैं तो किसी भी कंपनी का आप एलोवेरा जेल ले सकते हैं। यहाँ पर आज मैंने मार्केट वाला ही इस्तेमाल किया है। वैसे मैं अपनी रेमेडी में हमेशा अपने घर से ही गमले में से पत्ती काट कर लाती हूँ और उसके जेल का इस्तेमाल करती हूँ, परंतु कई बार हम लोग बहुत जल्दी में होते हैं, उस लंबी प्रोसेस को नहीं कर पाते हैं, तो फिर आप अच्छी कंपनी का ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। दो चम्मच एलोवेरा जेल लिया। एलोवेरा तो हमारे स्किन के लिए किसी वरदान से कम नहीं, एक औषधि है। इसे धृत कुमारी कहा जाता है, ग्वारपाठा कहा जाता है। एलोवेरा का इस्तेमाल बहुत पुराने समय से ही स्किन के लिए और बालों के लिए किया आता जा रहा है। आप चाहें तो इसमें कुछ बूंदें लेमन जूस की भी डाल सकते हैं। बहुत से लोगों को लेमन सूट नहीं करता है, ना चाहें तो ना डालें। एलोवेरा ही अपने आप में पर्याप्त है। मैंने भी यहाँ लेमन जूस ऐड नहीं किया है दोस्तों। एलोवेरा जेल दो चम्मच, दो चम्मच बेसन और दो चम्मच यहाँ पर हम डालेंगे दूध। कच्चा दूध है तब तो बहुत अच्छा होता है दोस्तों, क्योंकि जब हम दूध को बॉईल करते हैं तो उसके कुछ पोषक तत्वों में कमी हो जाती है, इसलिए कोशिश करें रॉ मिल्क लें।
और भूल गए हैं कच्चा दूध निकालना दोस्तों तो परेशान ना हो। जो दूध आपने उबाल लिया है उसे ठंडा करके लें, ताकि इस फेस पैक को जब लगाएं इस गर्मी के मौसम में आपके चेहरे पर ताजगी आए, आपके चेहरे को ठंडक मिले। इससे आपकी स्किन बहुत अच्छी हाइड्रेट होगी, आपकी स्किन सॉफ्ट होगी और त्वचा में से गंदगी को बाहर निकालेगा ये फेस पैक। जो चमक आएगी ना दोस्तों, कमाल का रिजल्ट मिलेगा एक ही बार के इस्तेमाल से। मेरे कहने से एक बार आप इसे ज़रूर लगाएं। तो बहुत अच्छी तरह से मैंने इसे मिला लिया है, बेसन, एलोवेरा जेल और कच्चा दूध। यदि आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत गाढ़ा पेस्ट है तो एक चम्मच रॉ मिल्क का इस्तेमाल आप और भी कर सकते हैं। आपकी स्किन हेल्दी रहेगी। दोस्तों कोशिश करें जितना हो सके केमिकल वाली चीज़ों से बच कर रहेंगे ना, लंबे समय तक जमा बने रहेंगे। 50 की उम्र में आप 25 के दिखाई देंगे दोस्तों। चेहरे पर जो भी पिगमेंटेशन होंगे, झाइयों की जो परेशानी दोस्तों, वह बिल्कुल ही दूर होगी। और शायद ये तीनों चीज़ें ऐसी हैं दोस्तों जो मैंने इसमें इस्तेमाल की है, हम सब के किचन में होती ही हैं। बड़े आसानी से आप इस फेस मास्क को बना सकते हैं और फिर इसे आपको अपने चेहरे पर लगाना है। इससे आपकी त्वचा में नमी भी रहेगी, आपकी स्किन हाइड्रेट रहेगी। एलोवेरा क्या करता है? एलोवेरा विटामिन ई होता है, विटामिन सी होता है, ढेर सारे विटामिन और मिनरल होते हैं एलोवेरा में, तभी तो हमारे स्किन और बाल दोनों के लिए इतना फ़ायदेमंद होता है एलोवेरा। तो एलोवेरा का आपको यहाँ पर इस्तेमाल करना है। तो ये फेस पैक बनकर बिल्कुल तैयार है। ये देखें, अब आपको इसे अपने चेहरे पर लगाना है। तो चेहरे पर लगाने के लिए आप अपने हाथों की सहायता से लगा लें। आपके पास ब्रश है तो ब्रश की मदद से भी आप लगा सकते हैं, जिसमें भी आप कन्वीनियंट हैं आप इसे चेहरे पर कम से कम 10 से 12 मिनट ज़रूर लगाएं। जब भी टाइम है, सुबह टाइम है, सुबह शाम को, तो ऑफिस से आने के बाद अपने स्किन की केयर डेली करें दोस्तों। हम लोग नहीं करते हैं केयर, इसीलिए तो हमारी त्वचा खराब होने लगती है। इसी तरह अपने बालों की भी केयर करें। जितना अच्छा आप लोग ध्यान रखेंगे ना दोस्तों, आपकी त्वचा उतनी ही चमकदार होगी। चेहरे से सारी झाइयाँ दूर होंगी, जो चेहरे पर फाइन लाइन की प्रॉब्लम है दोस्तों, रिंकल्स की प्रॉब्लम है, वह दूर होगी। आपका चेहरा बिल्कुल फ्रेश लगेगा इस फेस पैक को लगाने के बाद। चेहरे की गंदगी साफ होगी और चेहरे को ठंडक मिलेगा इस फेस पैक से, क्योंकि एलोवेरा ठंडा होता है। आपके मस्तिष्क को भी शांति मिलेगी। इतना अच्छा पैक लगाएंगे ना दोस्तों तो हमें खुद में अपने आप में बहुत ताजगी महसूस होती है। एजिंग के प्रभाव को कम करेगा ये फेस पैक। तो पूरे चेहरे पर लगाएं, पूरे गर्दन पर लगाएं आप इसे, चाहें तो हाथों पर भी लगा सकते हैं। आपकी स्किन को हेल्दी रखेगा दोस्तों। एलोवेरा तो वैसे भी एक औषधि होता है, इसलिए मैंने इसमें आज एलोवेरा का इस्तेमाल किया है कि सारी चीज़ें आपकी त्वचा को फ़ायदा कर सके। कच्चा दूध जो होता है, लैक्टिक एसिड होता है दोस्तों, जो कि हमारे स्किन के लिए Skin Whitening का काम करता है। लैक्टिक एसिड सनबर्न से हमें बचाता है कच्चे दूध का इस्तेमाल। वीडियो अच्छा लग रहा है दोस्तों तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो इस तरह से पूरे चेहरे पर इस पैक को लगाना है और जब भी पैक लगाएं दोस्तों कोशिश करें एक जगह बैठे रहें और बातें कम करें।